Ravi Jain. आज हम देखेंगे कि कैसे हम GeM portal पर लिस्ट ऑफ सस्पेंडेड सप्लायर देख सकते हैं। तो सबसे जो भी GeM portal पर सप्लायर्स करंटली सस्पेंडेड है उनको देख सकते हैं। सस्पेंडेड क्या होते हैं, जब भी कोई भी सप्लायर्स पर इंसिडेंट रेज होता है और GeM portal उस पर एक्शन लेता है, उस केस में वो सप्लायर उस पीरियड के लिए सस्पेंडेड हो जाता है। तो अब जो भी करंट में सस्पेंडेड है तो आपको विदाउट लॉगिन देखना है, आपको जाना है J M dot G O V dot in और यहाँ पर जाइए लिस्ट ऑफ सस्पेंडेड सप्लायर्स पे क्लिक करना है। तो इसमें क्या होगा कि जो भी सप्लायर्स सस्पेंडेड है उनकी लिस्ट आपके पास यहाँ पर अपीयर हो जाएगी। ऐसे ही जो बायर्स है सस्पेंडेड है उनकी लिस्ट यहाँ पर अपीयर हो जाएगी। जो भी एंटिटी है जब वो सस्पेंडेड हो जाती है तो उसका मतलब ये है कि वो कोई भी नया प्रोडक्ट अपलोड नहीं कर पाएगी, सर्विस अपलोड नहीं कर पाएगी और उसका जो भी अपलोडेड प्रोडक्ट है वो विजिबल नहीं होगा और वो जो भी नई बिड्स में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी। और जिन प्रोडक्ट्स में उनको ऑर्डर मिल गया है ऑलरेडी वो उनको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। बट अगर वो कोई ऑनगोइंग बिड्स में पार्टिसिपेट कर रही है तो बायर्स को वो नोटिफाई किया जाएगा और buyer most of the cases में उनका जो बिड है वो रिजेक्ट हो जाता है। बट आफ्टर फाइनेंशियल बिड अगर ओपनिंग होगी उसके बाद भी उनका बिड रिजेक्ट किया जाता है तो उनका बिड रिजेक्ट हो जाएगा अगर ऑर्डर प्लेस नहीं होगा तो। हाउएवर जो भी ऑलरेडी ट्रांजेक्शन फाइनलाइज हो चुके हैं उन केस में उन मतलब वो जो पेमेंट है, डिलीवरी है, वो सब काम उनका रहेगा और जो सस्पेंशन का पीरियड है उसके बाद वो वापस से रिन्यू हो जाएंगे। तो इस केस में क्या है कि ये जो दिया हुआ है इसमें आप जैसे कोई भी एंटिटी है उसको आप सर्च कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे सर्च करना है सुदामा केमिकल्स, तो ये एंटिटी आपको दिखाएगा कि ये सस्पेंडेड है। ऐसे ही आप कोई भी एंटिटी जो कि सस्पेंडेड है वो आप देख सकते हो। इसमें इसमें जो एक और इम्पोर्टेंट बातें हैं वो है इम्पोर्टेंट बात कि आप इसमें क्या है कि एक यूजर मैनुअल भी दिया हुआ है कि कैसे हम लोग इंसिडेंट रेज कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने वैसे अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है how to create incident on GeM portal और कैसे वेंडर सस्पेंडेड होता है वो हमने बनाया हुआ है पूरा एक अलग से वीडियो कि इंसिडेंट कैसे रेज होता है वो सब कुछ तो वो हमने बताया। उसके अलावा एक इंसिडेंट मैनेजमेंट पॉलिसी दी हुई है जो कि कई बार रिवाइज होती रहती है। तो आपको देखना है सिक्स अप्रैल टू थाउजेंड ट्वेंटी से एक इंसिडेंट मैनेजमेंट पॉलिसी, वो भी आपको इस पेज पे मिलेगी। तो आप उसको देख सकते हो कि कोई भी इंसिडेंट होगा, रेज होगा तो उसके बाद कितने टाइम के लिए उसको सस्पेंड करेंगे, कैसे सस्पेंड करेंगे, वो उसका सब पॉलिसी इस पॉलिसी में डिटेल में बताया हुआ है। तो आप इसको एक बार ज़रूर रीड कर लीजिए। एक बार हम लोग भी इसकी समरी के फॉर्म में एक अलग वीडियो में आप लोगों को बताएंगे। आई होप आपको ये समझ में आया हुआ होगा। इसमें अगर कोई भी डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते।